जमू कश्मिर में बखलाए आतंकी घाटी में दो धमाके, दो घायल धमाके से दूसरी बार दहल गया उधामपूर शहर जमू कश्मिर घाटे में इस महिने पांच इनकॉंटर में कई आतंके को ठिकाने लगा चुकी सेना और पुलिस की कारवाई से आतंकी बॉकला गये हैं आतंकी उने साजिस के तहट बुद्वार और गुरुवार की दर्मियान रात और गुरुवार तरके बम धमाके किये पहला धमाका एक पिट्टोर पंपर खड़ी बस में हुआ जबकि दूसर धमाका उधमपूर बस स्टेंड में खड़ी एक बस में हुआ ये धमाका आम लोगों को निशाना बनाने के लिए बसों में किये गए रहत की बाद रही कि धमाके में सिर्फ दो लोग जख में हुए हैं और किसी के जान जाने की खबर नहीं है सुलेमान चौद्री ने बताया कि उधमपूर के डो मिल चौक के पास बीती रात करीव सहे 10 बजे पेट्रोल पंपर खड़ी एक बस में धमाका हुआ था ठीक वैसा ही दूसर धमाका आज सुबह करीव 6 बजे पुराना बस स्टेंड के पास खड़ी एक बस में हुआ जिसमें किसी की हताहत होने की सूचना नहीं है हाथसे में साथ खड़ी गारियों को भी नुकसान हुआ है ब्लास्ट के कारण का पता जांस के बाद पता चलेगा पुलिस ने घेराबंदी कर दी है और साजी सजने वाले को जल्द पकड़ने का दावा कर रही है इससे पहले जमु कस्मीर के कुलगाम जीले में पिछे 36 घंटे के भीतर दो अलग लगए एंकाउंटर में आतंकी संगठंग जैसे मुहमत के तीन आतंकी मारे गए थे EDGPVJ कुमान ने बताया था कि मारे गए आतंकी कश्मीर में हुए कई वार्दातों में शामिल थे घाटे में 36 घंटे में ये दूसरा एंकाउंटर है इससे पहले कुलगाम जीले में सोमवार राथ बेजबट पोरा इलाके के पास मोटुपेड हुई थी इस एंकाउंटर में सेना का एक जवान और दो नागरिक भी घायल हुए थे इस मेहने में सेना का ये पांचवा एंकाउंटर है इससे पहले 25 सितंबर को भी कुपवाड़ा में सेना और पूलिस ने दो आतंक्यों को मार गिराय था ये कारवाई एलसुट टेक्री नार के पास की गई थी दोनों आतंक्यों के पास दो एके फोटी सेवन राइफाल्स दो पिस्टल और चार हेंट ग्रैनेट ब्रार बंद हुए थे वहीं 14 सितंबर को जमू कस्मिर के स्री नगर के नौगाम इलाके में सुरक्षा बलो ने दो आतंक्यों को मार गिराय था जबानों ने 12 सितंबर को भी एक आतंकी को धेर किया था